Hello everyone, so guys word of the day का सीरीज है, देखते हैं आज का वर्ड कौन सा है। गाइज आज का जो वर्ड है इसे हम बोलते हैं ogle. अब ogle प्रोनाउंस तो इसे ogle ही करेंगे, ogle, ogling, ऑगल्स। इसका मतलब क्या है ogle का? ogle का मतलब है कि to look at someone with obvious sexual interest. When you ogle someone you look at them with love और डिजायर इन माइंड। सी होता क्या है गाइज, हम जब किसी को देखते हैं तो वो अवस्था, जब आप किसी को देख रहे हैं तो आपके मन में एक डिजायर आ रही है कि ओहो हो काश ये मेरा हो, मतलब एक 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 प्यार उमड़ करके आ रहा है, एक डिजायर है। या ज्यादातर तो इसका इस्तेमाल देखा गया है कि जो बॉयज हैं वो जो महिलाओं की तरफ देखते हैं और उस उस नजर से देखते हैं कि you know obvious sexual interest हो, तब ogle का इस्तेमाल होता है। और ये गलत ही इसका मतलब नहीं है। एक और मतलब है कि आप किसी ड्रेस को देखते हैं, आप किसी गाड़ी को देखते हैं, किसी चीज को देखते हैं, ललचाई नजरों से देखते हैं कि ओ हो हो यार ये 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 मेरा हो जाए, you know. तो जब ललचाई हुई नजरों से आप देखते हैं तो भी आप ogle का इस्तेमाल करेंगे, और लड़कियों को आप ताड़ते हैं तब भी आप ogle का इस्तेमाल करेंगे। अब वर्ड सिखाना मेरा काम है तो कैसा भी वर्ड हो तो आपको बुरा नहीं मानना है इसमें, आप इसका इस्तेमाल कीजिए। तो समझ गए कि when you when you ogle someone, जब आप किसी को ogle करते हैं, you look at them, आप उसकी तरफ देखते हैं विद लव और डिजायर, बहुत ही प्यार और उस डिजायर से आपके अंदर वो तमन्ना, वो चाहत वो आ जाती है जो आपके माइंड में रहती है, उस उस नजर से आप इसको देखते हैं। The verb ogle can be used when talking about any object of desire, और आप किसी ऑब्जेक्ट की तरफ भी देखते हैं और आपके मन में डिजायर है तब भी आप ogle का इस्तेमाल करते हैं। समझ गए आप? एग्जाम्पल्स देख लीजिए। I saw you ogling the woman in the blue dress. अब मान लीजिए कि कोई महिला थी, वो ब्लू रंग का ड्रेस पहनी थी या लाल रंग का ड्रेस पहनी थी और आप उसको देख रहे थे, तो आप देख रहे थे तो आप लुक, मतलब ये भी मैं कह सकता हूँ कि you were looking at that lady, okay. हम गेजिंग, ग्लेयर, बहुत सारे हैं, स्टेयर, घूरना, बहुत सारे वर्ड्स हैं। लेकिन अगर मैं ये समझ जाऊं कि बंदा उस उन नजरों से देख रहा था उसको, जो वो ललचाई हुई नजरों से, तो मैं वहां पर ये लुक या स्टेयर ना बोल करके मैं बोलूंगा कि glare, you were sorry ogle, you were ogling that lady. Ogle का हम वहां पर इस्तेमाल करेंगे। जैसे कई प्रकार के हंसना होते हैं, उसी प्रकार के कई प्रकार, उसी प्रकार से कई प्रकार के देखना भी होते हैं। एनीवेज, तो my friend was ogling all the women as they walked past. अब जैसे सारी महिलाएं गुजर रही थी, मेरा दोस्त जो है सबको ogle कर रहा था। तो ogle का मतलब है कि वो ताड़ रहा था, उस फीलिंग के साथ वो देख रहा था, उस डिजायर, उस तमन्ना के साथ उसको देख रहा था। तो ज्यादातर इसका इस्तेमाल तो आप देखेंगे कि मस्ती मजाक में इसी इसी तरीके से होता है कि अच्छा you are ogling that girl, इस तरीके से होता है।
He sat at the bar ogling several women. तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि वो बार में बैठा और जितनी भी वहां महिलाएं थी सबको ogle कर रहा था, सबको देख रहा था। लेकिन आप ऐसे भी कह सकते हैं कि yesterday I saw a Bentley car and I started ogling it. कल मैंने एक बेंटली गाड़ी को देखी और मैं उसे ogle करने लगा। तो ogle का मतलब है कि फिर मैं उसे घूरता गया उस तमन्ना से, उस डिजायर से कि अरे यार काश ये मेरी हो जाए। तो ये ogle होता है गाइस। I hope कि आपके समझ में आ रहा होगा। तो आप ogle का इस्तेमाल कीजिए। There are so many words जो एज पर सिचुएशन आना चाहिए, you know. हम सिर्फ कहते हैं स्माइल और लाफ, हम दो ही चीज जानते हैं, लेकिन किस तरीके से कौन हंसता है उसके लिए अलग-अलग वर्ड्स होते हैं। उसी तरीके से, अ, किस तरीके से कौन देखता है उसके लिए भी अलग-अलग शब्द है। I hope कि आपके समझ में ogle आ गया होगा। तो बस आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलता है अगले वीडियो में। Till then take care, keep practicing and have fun. Thank you guys. अगर आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Okay, see you in next episode. Thank you.